Hello students, polytechnic Libre learning में आप सभी का स्वागत है। तो डियर स्टूडेंट्स, bteup के अंतर्गत मैकेनिकल इंजीनियरिंग ऑटोमोबाइल स्पेशलाइजेशन वाली जो ब्रांच है उसके सिक्स सेमेस्टर में एक सब्जेक्ट है automobile maintenance servicing and repair. तो हम इसके बारे में आज बात करने जा रहा हूं। सबसे पहले मैं आपको पूरा सिलेबस दिखाऊंगा, एज पर bteup क्या निर्धारित है, कितने चैप्टर्स हैं और उन चैप्टर्स के अनुरूप ही आपको पढ़ाई करना है। बुक से आपको कंटेंट देखना है, लेकिन चैप्टर्स की संख्या नहीं देखना है, क्योंकि जो आपका पूरा पेपर बनता है वो आपके सिलेबस से बनता है, ना कि बुक से। तो आइए सबसे पहले एक नज़र डाल लेते हैं। आप देखिए कि डिटेल्ड कंटेंट्स में पहला जो चैप्टर है एक, दो, तीन, उसके बाद आ जाइए चार और पाँच, यानी पूरा का पूरा जो ये जो सिलेबस है पांच चैप्टर्स में बटा हुआ है। तो ये पांचों चैप्टर्स के अनुरूप ही आपको पढ़ाई करनी है। और चैप्टर्स के नाम भी मैं आपको देख बता देता हूँ, engine, engine maintenance and repairing. तो इंजन मेंटेनेंस एंड रिपेयरिंग का ये जो सिलेबस आपके सामने दिया है, इसमें से ही आपसे प्रश्न पूछे जाएंगे जिनकी आपको तैयारी करनी है। आपकी बुक में हो सकता है इसमें पांच चैप्टर्स हैं, आपकी बुक में छः चैप्टर्स दिया हो, उसको सात चैप्टर कर दिया हो, तो वो छः चैप्टर या सात चैप्टर से आपसे प्रश्न नहीं पूछे जाएंगे। ये जो सिलेबस में निर्धारित पांच हैं, उन पांचों में से ही आपसे प्रश्न पूछे जाएंगे। कोई भी ऐसा चैप्टर नहीं होगा जिससे प्रश्न ना पूछा जाए। तो ये बात आपको विशेष तौर से ध्यान रखनी है। दूसरा हम बात करते हैं रिपेयरिंग प्रोसेसेस हैं, इसमें ये जो सिलेबस आपका दिया हुआ है आप सामने देख पा रहे हैं, इसमें से प्रश्न आपके आएंगे, पूछे जाएंगे। इसके बाद आप बात करते हैं तीसरे चैप्टर की तरफ। तो तीसरे चैप्टर की तरफ जब हम पढ़ते हैं तो इसका टाइटल है repair and maintenance of radiator and lubricating system. इसके लिए जो देखिए निर्धारित आपका सिलेबस है, ये सिलेबस पर आपको नज़र डालनी है। प्रश्न आपके इसी सिलेबस के अनुरूप पूछे जाएंगे, क्योंकि यही bteup ने निर्धारित किया है आपकी पाठ्यचर्या के लिए। चौथा चैप्टर है electrical system repair and maintenance. इसमें आपका जो सिलेबस ये सामने दिया हुआ है वो आपको पढ़ना ही पढ़ना है। और जनरली जो हेडिंग्स होते हैं, जो टाइटल होते हैं, उसी के हिसाब से सिंपल प्रश्न पूछे जाते हैं, ज़्यादा टफ प्रश्न नहीं पूछे जाते हैं। पांचवा है repair and maintenance of vehicle air conditioning system, उसके लिए पांचवें चैप्टर्स में ये निर्धारित है। तो आपने कुल मिलाकर के देखा कि पांच चैप्टर हैं, आपको पांचों के पांचों चैप्टर्स पढ़ने हैं, उनमें जो कंटेंट है उसी के हिसाब से आपको तैयारी करनी है। तो अब नेक्स्ट वीडियो में हम क्या करेंगे, जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस पेपर रहे हैं इस विषय के, उनको हम देखेंगे कि किस तरीके से चैप्टर वाइज प्रश्न बनते हैं या बन सकते हैं और कैसे आपको उनका उत्तर लिखना है, वो आपको तैयारी करानी है। तो आप लोग, मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों ने पढ़ाई कर ली होगी। समय अब बहुत कम है, लेकिन फिर भी मैं पूरे आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर आपको दिखाऊंगा ताकि आपको एक आइडिया लगे कि कैसे जो आपका चैप्टर्स हैं उसमें से जो सिलेबस है उसके अनुरूप कैसे प्रश्न बन सकते हैं और ताकि आप उसी हिसाब से आप तैयारी कर सकें। तो पढ़ते रहिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच। आप सभी का दिन मंगलमय हो।